ओके, हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का ashish singh lectures की इस लेटेस्ट लाइव स्ट्रीम में। कल की क्लास में ओम का नियम अपन ने फिनिश कर लिया था। आज की क्लास में हम लेक्चर नंबर एट लेकर के आए हैं, जहां हम ओम के नियम से जन्मे V is equal to I R के फॉर्मूले से निकले जो प्रतिरोध है R, उसके संयोजन के बारे में बात करेंगे। हर एक चालक का गुणधर्म होता है उसका प्रतिरोध, जिसका मात्रक ओम होता है। और पिछले दो या तीन क्लासेस में काफी अच्छा खासा डिस्कशन हम प्रतिरोध को लेकर के कर चुके हैं। आज समय आ गया है कि हम लोग प्रतिरोधों के संयोजन के ऊपर बात करें। क्लास एकदम लास्ट मोमेंट में शेड्यूल हुई है, इसलिए हो सकता है आपके पास इस क्लास का नोटिफिकेशन थोड़ा लेट पहुंचा हो। थोड़ा सा आज काम चला लीजिए। और आज का हेडिंग नहीं है, थंबनेल कल का है, फ्रेश बन के बाद में अपलोड होगा। थंबनेल में रहेगा प्रतिरोधों का संयोजन, श्रेणीक्रम और पार्श्वक्रम संयोजन, ये हम पढ़ेंगे। ये कल का थंबनेल है, इस बात पे ध्यान दें। और कल हमने क्लास में बहुत कुछ पढ़ा था, हमने करंट डेंसिटी को अच्छे से अध्ययन कर लिया था, ओम का नियम पढ़ लिया था। उसके बाद ओम के नियम का जो सदिश रूप है उसका बहुत विस्तार में अध्ययन किया था, ओमिक Resistance, इन सब के बारे में पढ़ा था। आज हम चिरकुट से शुरू करेंगे, सर्किट से स्टार्ट करेंगे। तो आज नोटिफिकेशन तक आपको बता देंगे कारण क्या था। बाकी क्लास आपके सामने है, और <clears throat> अगर कोई बच्चा बाद में भी इस क्लास को देख रहा है तो थंबनेल पुराना है, मैं एक बार वापस बता दूं, कंफ्यूज मत होना। थंबनेल कल की क्लास का लगा हुआ है, क्लास एकदम लेटेस्ट है, बाद में थंबनेल चेंज कर दिया जाएगा। तो चलिए आज है आज तो let's let's start the class. देखो, सबसे पहली चीज ध्यान रखो कि टॉपिक है, बहुत मजेदार टॉपिक है, सिस्टमेटिक टॉपिक है। इसको बोलते हैं इंग्लिश में कॉम्बिनेशन ऑफ रजिस्टर। इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? Combination of resistor. एक सेकंड बेटा, हाँ जी, तो कॉम्बिनेशन ऑफ रजिस्टर, राइट। देखिए, आवाज आ रही है सबको? बढ़िया। Combination of resistors.
हाँ जी, तो वैसे तो ये टॉपिक आप पहली बार नहीं पढ़ रहे हो, ये टॉपिक आपने पहले भी पढ़ा है जब आप पढ़ रहे थे संधारित्रों का संयोजन। संधारित्रों का संयोजन आप लोगों ने लास्ट चैप्टर में पढ़ा था, चैप्टर नंबर सेकंड में। आप आज पढ़ने जा रहे हो प्रतिरोधों का संयोजन। देखिए पॉइंट कंसेप्ट क्या है वो समझिए। प्रतिरोध को हम लोग इस सिंबल से दिखाते हैं और ये सिंबल आपके लिए नया नहीं होगा क्योंकि जो ओम के नियम का प्रैक्टिकल वाला वीडियो देखने की एडवाइस मैंने आपको दी थी उसके अंदर मैंने सर्किट के सारे सिंबल्स बताए थे, है ना। तो आपने वहां देख रखा होगा, टेंथ क्लास में आपने पढ़ भी रखा होगा कि प्रतिरोध का सिंबल ये होता है। अब मान लीजिए आपके पास एक प्रतिरोध है दो ओम का और एक प्रतिरोध है आपके पास दूसरा वाला भी दो ओम का। आपको अपने सर्किट में जो प्रतिरोध चाहिए वो चाहिए चार ओम। अब सबसे बड़ी समस्या यहां पर यह है कि दो ओम और दो ओम के दो प्रतिरोध हैं आपके पास और आपको अपने सर्किट में चार ओम का प्रतिरोध चाहिए। तो अब बड़ी समस्या यह है कि या तो हम चार ओम का नया प्रतिरोध बनाएं। अब ऐसे तो अलग-अलग सर्किट की अलग-अलग रिक्वायरमेंट हो सकती है, किसी सर्किट को छह चाहिए होगा, किसी को आठ चाहिए होगा, किसी को दस चाहिए होगा। तो हर सर्किट के हिसाब से, हर सर्किट की आवश्यकता के हिसाब से हम बनाने थोड़ी बैठेंगे प्रतिरोध, लॉजिकल बात है। तो फिर इसका क्या रास्ता निकाला जाए? इसका रास्ता ये निकाला गया, इसका रास्ता ये निकाला गया कि भाई एक काम करते हैं, हम प्रतिरोधों का संयोजन करना शुरू करते हैं। तो उपलब्ध प्रतिरोधों से, ये क्या है, उपलब्ध है, उपलब्ध प्रतिरोधों से वांछित प्रतिरोध प्राप्त करने के लिए, उपलब्ध प्रतिरोधों से, उपलब्ध प्रतिरोधों से वांछित प्रतिरोध प्राप्त करने के लिए हम प्रतिरोधों का संयोजन करते हैं। खटाक से पॉइंट लिखेंगे, यहीं से आपका चैप्टर शुरू हो चुका है। फटाफट हेडिंग लगाएं, उपलब्ध प्रतिरोधों से, उपलब्ध प्रतिरोधों से वांछित प्रतिरोध, उपलब्ध प्रतिरोधों से वांछित प्रतिरोध प्राप्त करने के लिए, उपलब्ध प्रतिरोधों से वांछित प्रतिरोध प्राप्त करने के लिए हम प्रतिरोधों का संयोजन करते हैं। हम प्रतिरोधों का संयोजन करते हैं। तो उपलब्ध प्रतिरोधों से वांछित प्रतिरोध प्राप्त करने के लिए हम प्रतिरोधों का संयोजन करते हैं। मुख्यतः प्रतिरोधों का संयोजन तीन प्रकार से करते हैं हम लोग। पहला होता है श्रेणीक्रम संयोजन, इसका आज आप अध्ययन करोगे। दूसरा होता है पार्श्वक्रम संयोजन। अब गौर करिएगा एक बात पे, इसको बोलते हैं Series Combination और इसको बोलते हैं Parallel Combination. पॉइंट यहां पे नोट करने वाला क्या है, प्रतिरोधों के संयोजन का मतलब होता है कि भाई उपलब्ध प्रतिरोध जो आपके पास पहले से उपलब्ध हैं, उन उपलब्ध प्रतिरोधों से वांछित प्रतिरोध प्राप्त करने के लिए आप संयोजन कर रहे हैं। और संयोजन आप दो प्रकार से कर रहे हैं। पहला आप लेके चल रहे हैं श्रेणीक्रम संयोजन और दूसरा आप लेकर के चल रहे हैं पार्श्वक्रम संयोजन। श्रेणीक्रम संयोजन series combination of of resistors और पार्श्वक्रम संयोजन Parallel Combination, दोनों को अपन आज पढ़ेंगे और उसके काफी अच्छे लेवल के क्वेश्चंस भी आज हम करेंगे। उसके बाद तीसरा आता है मिश्रित संयोजन, जिसमें आधे श्रेणीक्रम में होंगे, कुछ पार्श्वक्रम में होंगे। इसके संबंधित क्वेश्चन भी आज आप करोगे क्लास में। तो मिश्रित संयोजन को बोलते हैं मिक्स्ड कॉम्बिनेशन, मिक्स्ड कॉम्बिनेशन। आज आप कॉपी पेन लेकर के बैठिएगा, क्लास हो सकता है लंबी चले क्योंकि आज हमको ये अच्छे से कवर करना है और कंसेप्ट आपको पूरा डिलीवर करना है। तो आप इसको अच्छे से लेकर के चलें दिमाग में कि आज क्लास लंबी हो सकती है और आपको अपनी कॉपी पेन लेकर के बैठना है। सही है, शुरू करें। चलो, तो जिन बच्चों ने अभी भी ज्वाइन किया है उसमें भी दिक्कत नहीं है क्योंकि अभी बस जस्ट क्लास स्टार्ट हुई है, अभी हम लोगों ने ये पढ़ा है। जो बच्चे जस्ट अभी अभी आए हैं कोई दिक्कत नहीं है, अभी जस्ट क्लास स्टार्ट हुई है, हम लोग ये देख रहे हैं कि भाई जो आपके पास प्रतिरोध है, देखो हर चालक का अपना एक प्रतिरोध होता है। तो मान लीजिए आपके पास एक चालक है जिसका प्रतिरोध दो ओम है, मैं वापस से बता रहा हूँ, बच्चे लेट हो गए आने में आज, तो वापस सुनिए कि आपके पास दो प्रकार के चालक हैं जिनका, जिनमें से एक का प्रतिरोध है दो ओम और दूसरे वाले का प्रतिरोध है दो ओम। तो ये आपके पास उपलब्ध प्रतिरोध है। अब आपको अपने सर्किट में जो प्रतिरोध चाहिए वो है चार ओम, राइट। तो अब चार ओम चार ओम कहां से आएगा? दो तरीके हैं, या तो चार ओम बनाओ नया, या फिर दो ओम और दो ओम को इस प्रकार आपस में जोड़ो कि उनसे चार ओम बन जाए। तो उपलब्ध प्रतिरोधों से हम जो चाहते हैं, उपलब्ध प्रतिरोधों से वांछित प्रतिरोध प्राप्त करने के लिए, उपलब्ध प्रतिरोधों से वांछित प्रतिरोध प्राप्त करने के लिए हम जो संयोजन करते हैं उसका नाम है आपका पार्श्व क्रम संयोजन या श्रेणी क्रम संयोजन या मिश्रित संयोजन। तो संयोजन करना का मतलब समझ में आया आपको। पार्श्व क्रम संयोजन का एक और नाम है, इसको समांतर क्रम संयोजन भी कहते हैं। तो आप चाहें तो इसको कहीं भी नोट करके रख सकते हैं, चीज इंपॉर्टेंट है कि हम पार्श्व क्रम संयोजन को समांतर क्रम संयोजन के नाम से भी जानते हैं। तो कोई समांतर क्रम बोले या पार्श्व क्रम बोले एक ही बात है, राइट। चलिए न्यूमेरिकल के साथ करेंगे आज की पूरी क्लास को, मजा बहुत आएगा, पूरे फोकस के साथ पढ़िएगा। Let's start. तो सबसे पहले आज की हेडिंग लगाएं, श्रेणी क्रम संयोजन। आज इसी पे बात करेंगे अपन। Series combination of resistors. देखिए कुछ नहीं करना है। मान लीजिए आपके पास एक Resistance है R1, ठीक है, R1 प्रतिरोध का एक, R1 एक प्रतिरोध है आपके पास, R1 प्रतिरोध का एक चालक है आपके पास। इसके जस्ट बाद, ठीक बाद दूसरा प्रतिरोध लगा दीजिए, एक के बाद एक। इसके ठीक बाद तीसरा प्रतिरोध लगा दीजिए। तो आप अगर एक के बाद एक के बाद एक प्रतिरोध लगाते जाएंगे, एक के ठीक बाद दूसरा, दूसरे के ठीक बाद तीसरा, तीसरे के ठीक बाद चौथा, तो अगर ऐसे एक के बाद एक के बाद एक प्रतिरोध लगा रहे हैं तो वो कहलाएगा श्रेणीक्रम संयोजन। या इसको ऐसे भी बोलते हैं प्रथम प्रतिरोध, ये प्रथम प्रतिरोध है, प्रथम प्रतिरोध का दूसरा सिरा द्वितीय प्रतिरोध के प्रथम सिरे से जुड़ा हुआ हो, द्वितीय प्रतिरोध का दूसरा सिरा तृतीय प्रतिरोध के प्रथम सिरे से जुड़ा हो। तो इस प्रकार जो संयोजन होता है उसे हम श्रेणीक्रम संयोजन के नाम से जानते हैं, राइट। तो ये आपने श्रेणीक्रम संयोजन कर दिया और श्रेणीक्रम संयोजन करने के बाद में आपने क्या किया, इस पूरे को एक बैटरी के साथ में जोड़ दिया।
श्रेणीक्रम संयोजन किया आपने और इसको ऐसे बैटरी के साथ जोड़ दिया। अब आपको मैं यहाँ पे गोल्डन पॉइंट लिखवा रहा हूँ, गोल्डन पॉइंट हमेशा याद रखिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो, वो भूल जाओगे काम नहीं बन पाएगा। गोल्डन पॉइंट नंबर जीरो वन ये है कि यदि रास्ता नहीं बदले तो धारा नहीं बदलेगी। ये एकदम बेस्ट पॉइंट है आपके पास, इनको याद रख लो कि जीवन में आपको किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं होगी, है ना। चलिए ध्यान दीजिए इधर, पूरी तरह से पढ़ाई पे ध्यान दीजिए अभी, है ना, पूरी तरह से पढ़ाई पे ध्यान दीजिए। यदि रास्ता नहीं बदलेगा तो धारा नहीं बदलेगी। दूसरा पॉइंट, यदि बिंदु नहीं बदलेंगे तो विभवांतर नहीं बदलेगा। मजा बहुत आएगा, जबरदस्त मजा आएगा इस टॉपिक में, मजा लेने वाला चाहिए। श्रेणीक्रम संयोजन में एक के बाद एक के बाद एक प्रतिरोध को हम लोग लगाते हैं। पॉइंट नंबर वन तो ये है। अब आपको दो बातें बता दी, यदि रास्ता एक ही है तो धारा नियत रहेगी, और अगर बिंदु एक ही है तो विभवांतर नियत रहेगा। अब आप खुद दिमाग लगाइए, आर वन जो है वो ए पॉइंट और बी पॉइंट के बीच में बंधा हुआ है, are to जो है वो बी पॉइंट और अपन एक तरह से बोलें तो बी पॉइंट और सी पॉइंट के बीच में। एक बार मैं इसको सही से जोड़ देता हूं ताकि कंफ्यूजन की गुंजाइश खत्म हो जाए। ऐसे are to be और सी के बीच में, आर थ्री सी और डी के बीच में। मान लेते हैं इस बैटरी का विभवांतर वी है, तो आर वन ए और बी पॉइंट्स के बीच में है, are to be और सी पॉइंट के बीच में, आर थ्री सी और डी पॉइंट के बीच में। तो यहां पर ये बात समझने की है कि पॉइंट अलग-अलग है, तो अगर पॉइंट अलग-अलग है तो विभवांतर अलग-अलग होगा। विभवांतर सेम तब होता है जब पॉइंट सेम होते हैं, ये अलग पॉइंट के बीच में, ये अलग पॉइंट के बीच में, अलग पॉइंट के बीच में, तीनों पे विभवांतर अलग-अलग होगा। मान लेते हैं इस पर विभवांतर we one है, इस पर विभवांतर we to है और इस पर विभवांतर वी थ्री है। Right, very good, very good, perfect समझे हो आप लोग। अब आगे बढ़ते हैं।
अब इसके बाद मेरा पॉइंट ऑफ कंसर्न ये है आप लोगों के लिए, इन तीनों में क्या चीज सेम है समझना। V1, V2, V3 पे बाद में बात करेंगे। इतना तो आपको समझ में आ ही गया है कि इसका विभवांतर V1 है, इसका विभवांतर V2 है, इसका विभवांतर V3 है। इन तीनों में एक चीज कॉमन है और वो है विद्युत धारा। क्योंकि यहां से मान लो आई धारा निकलती है, मैंने आपको क्या कहा था, धारा को आप पानी की तरह मान के चलिए, जिस प्रकार पानी होता है उसी प्रकार धारा होती है। आपकी धारा जब यहां जा रही है वही रास्ता है, आर वन में से होती हुई जा रही है। जब आपकी धारा are to पर जा रही है वही रास्ता है, जब आपकी धारा आर थ्री से होकर जा रही है वही रास्ता है। तो रास्ता नहीं बदल रहा है, रास्ता नहीं कट रहा है, रास्ते आगे जाकर के नहीं बढ़ रहे हैं, तो धारा का मान नियत रहेगा, धारा नहीं बदलेगी। तो यहां पर ये जो आई है वही आई धारा इसमें से जाएगी, जो धारा आई है वही आई धारा इसमें से जाएगी, जो धारा आई है वही आई धारा इसमें से जाएगी। समझ गए बात को? तो कहने का मतलब प्यारे बच्चों यह है कि धारा का मान नहीं बदलेगा अगर रास्ता सेम है, ये बात याद रखनी है। तो श्रेणीक्रम संयोजन में एक पॉइंट है जो डायरेक्ट आंख बंद करके हम लिख सकते हैं कि धारा I is equals to नियत, कि यदि सभी प्रतिरोधों में धारा सेम है तो हम उसको श्रेणीक्रम संयोजन कह सकते हैं। सही बात है। अब एक और होता है यहां पर, ये आपके सामने तीन प्रतिरोध हैं। अब मेरा मन कर रहा है कि मैं एक काम करूं, इन तीनों प्रतिरोधों को हटा करके इनकी जगह एक प्रतिरोध लगा देता हूं। तो यदि इन तीनों प्रतिरोध को हटा करके इन तीनों की जगह में एक ही प्रतिरोध लगा दूं तो उसको हम कहेंगे आर तुल्य। जैसे मान लो आठ मजदूर मिलकर के एक दीवार को बनाते हैं एक दिन में, और एक ऐसा अकेला मजदूर है जो उसी दीवार को बना देता है अकेला एक दिन में, तो हम क्या बोलेंगे कि जो काम एक दिन में आठ मजदूरों ने किया वही काम एक दिन में एक मजदूर ने कर दिया, सेम समय में एक मजदूर ने कर दिया, मतलब इन आठों मजदूरों के तुल्य है ये अकेला एक मजदूर। तो ये तीनों R one, R two, R three मिलकर के जो कर रहे हैं, अगर ये अकेला वो काम कर दे तो हम उसे इन तीनों का तुल्य कहेंगे। ये तीनों मिल करके बैटरी को झेल रहे, ये अगर अकेला बैटरी को झेल ले, इसका अकेले का सिरों के मध्य विभवांतर V हो जाए तो मजा ही आ जाएगा। इस हिसाब से तो यहां पर ये आर तुल्य जो है वो किसके बराबर हो जाएगा, इसका जो विभवांतर है वो किसके बराबर होगा, बैटरी के विभवांतर के बराबर। क्यों? क्योंकि यहाँ पे बैटरी का विभवांतर तीनों अलग अलग झेल रहे हैं, V one plus V two plus V three V के बराबर है। अब अगर आप चाहते हो उन तीनों को हटा करके एक लगाना है तो उस एक को पूरे को किसको झेलना पड़ेगा, बैटरी को झेलना पड़ेगा। इन तीनों में से धारा कितनी जा रही है, आई जा रही है, सीधा रास्ता है। इसके अंदर से भी धारा कितनी जाएगी, आई जाएगी, क्योंकि रास्ता एक ही, राइट। ये बात समझ में आई।
एक बच्चा बोला सर श्रेणीक्रम की परिभाषा क्या लिखें? तो श्रेणीक्रम की परिभाषा लिखना बहुत सिंपल है। यदि प्रथम प्रतिरोध का दूसरा सिरा द्वितीय प्रतिरोध के पहले सिरे से, द्वितीय प्रतिरोध का दूसरा सिरा तृतीय प्रतिरोध के पहले सिरे से, और इस प्रकार हम प्रतिरोधों को जोड़ते जाएं तो इसे हम श्रेणीक्रम संयोजन के नाम से जानते हैं। चलिए अब आगे बढ़े। अब आप एक काम कर सकते हैं, बहुत सिंपल काम है वो। अब हर प्रतिरोध के लिए ओम का नियम लगाते हैं अपन। तो ओम का नियम होता है V is equal to I R, right. लगाना शुरू करते हैं एक एक करके सभी प्रतिरोध के लिए। तो प्रथम प्रतिरोध के लिए लगाते हैं, तो ओम का नियम प्रथम प्रतिरोध के लिए V is equal to क्या होता है, I R. V one is equal to, आराम सुनना, V one is equal to I into R one, V one is equal to I into R one, question number one. द्वितीय प्रतिरोध के लिए लगाइए formula, V two is equal to I into R two, equation number two. तृतीय प्रतिरोध के लिए लगाइए V three is equal to I into R three, equation number third. तुल्य परिपथ से लगाइए V is equal to I into R तुल्य, राइट। अब आपको पता है बहुत अच्छे से, परिपथ से आपको एक बात साफ समझ में आ रही है कि ये V1, V2 और V3 तीनों मिला करके V के बराबर हैं। तो V1 plus V2 plus V3 किसके बराबर है, V के बराबर है, राइट। अब अगर आप दिमाग लगाएंगे तो मजा तो बहुत ज्यादा आएगा यार। चारों समीकरण से आपको दिख रहा है ना सर्किट में साफ साफ कि ये V1, V2, V3 मिलाकर के V के बराबर है। दिख रहा है आपको सर्किट में साफ साफ कि V1, V2, V3 मिलाकर के V के बराबर है। सोहेल खान कह रहे हैं एक बार और बताइए, बहुत सिंपल सी बात है बेटा, एक ही कमेंट को बार बार मत करिए, दूसरे बच्चे कमेंट नहीं कर पाते हैं और सिस्टम आपको ऑटोमेटिकली फिर 10-15 मिनट के लिए ब्लॉक कर देगा। तो एक कमेंट को एक बार ही करें, ठीक है। कॉन्सेप्ट बहुत सिंपल है। हाँ, एक बच्चा कह रहा है रविंदर कि पिछले चैप्टर के पिछले वाले के कॉन्सेप्ट से ऑलमोस्ट सेम है। हाँ, जिस प्रकार आपने श्रेणीक्रम संयोजन किया था संधारित्रों का, वैसा ही श्रेणीक्रम संयोजन आप कर रहे हो प्रतिरोधों का। कॉन्सेप्ट ऑलमोस्ट सेम है, बस आपको सिंपल सी भाषा में समझना होता है कि यहाँ पे V1, V2, V3 V के बराबर होगा, V का फॉर्मूला लगाया सबके लिए, V1 निकाल, निकाला I into R one, V two निकाला I into R two, V three निकाला, और तुल्य परिपथ से अपन ने V निकाला I into are तुल्य। यहाँ बस मान रखने और कुछ नहीं करना। तो परिपथ से साफ साफ दिख रहा है कि V1 plus V two plus V three किसके बराबर है, V के बराबर है। तो यहाँ से अपन लिखें तो V one plus V two plus V three is equal to V है। अब आपको क्या करना है, मान रखना शुरू करते हैं। समीकरण एक दो तीन चार से, समीकरण एक दो तीन व चार से ध्यान से देखिए, इन चारों समीकरण में आपको मान दिख रहे हैं, ये समीकरण आपको साफ साफ दिख रहा है, पुट कर दीजिए। We one की जगह I into R one, V two की जगह I into R two, V three की जगह I into R three is equal to I into R तुल्य, राइट। आई सब में कॉमन है, कैंसिल हो जाएगा। आर तुल्य को घुमा करके लिख दीजिए कि आर तुल्य is equal to R one plus R two plus R three. अर्थात श्रेणीक्रम संयोजन में जो तुल्य प्रतिरोध होता है वो सभी प्रतिरोधों के योग के बराबर होता है। अगर आप इसको पिछले चैप्टर के संधारित्रों के संयोजन से कंपेयर कर रहे हो तो वहां श्रेणीक्रम में one upon C equivalent is equal to one upon C one plus one upon C two plus one upon C three आया था। तो यहाँ पे R one plus R two plus R three है, याद करो वहां श्रेणीक्रम में वन अपॉन सी इक्विवेलेंट बराबर one upon C one plus one upon C two plus one upon C three होता है। याद कर पा रहे हो तो ठीक है, अदरवाइज इस पर ध्यान दो कि यहाँ पर प्रतिरोधों के श्रेणीक्रम संयोजन में जो तुल्य प्रतिरोध है वो सभी के नॉर्मल योग के बराबर होता है। आर तुल्य बराबर simple R one plus R two plus R three होता है, राइट, ओके डन। अब अगर आपने ऐसे एन प्रतिरोधों का श्रेणीक्रम संयोजन कर रखा हो, एन प्रतिरोधों के श्रेणीक्रम संयोजन हेतु क्या होगा, आर तुल्य होगा R one plus R two plus R three कहाँ तक जाएगा, आर एन तक जाएगा। ये लीजिए, अगर आप एन प्रतिरोधों का संयोजन कर रहे हैं तो एन प्रतिरोधों के संयोजन में इस प्रकार आर तुल्य बराबर होगा R one plus R two plus R three और कहाँ तक जाएगा बेटा, ये आर एन तक जाएगा, राइट। चलिए अब यहां पर कुछ स्पेशल पॉइंट है वो डिस्कस करते हैं, ध्यान से देखिए।
स्पेशल पॉइंट ये है, पॉइंट नंबर वन, ये वाला है पॉइंट नंबर वन कि प्रतिरोधों के श्रेणीक्रम संयोजन में जो तुल्य प्रतिरोध होता है वो सभी प्रतिरोधों के योग के बराबर होता है। तो यहाँ पर पहला पॉइंट यही है कि आर तुल्य इज इक्वल्स टू होता है R one plus R two plus ऐसे कहाँ तक आर एन। एक और बहुत बड़ी बात है इसमें, ध्यान सुनिएगा। मान लो आपने तीन प्रतिरोध लिए, R one is equals to two ohm ले लिया, R two is equals to आपने ले लिया वन ओम और R three is equals to आपने ले लिया थ्री ओम। अब एक काम करो, आर तुल्य निकाल के देखो, आर तुल्य क्या आएगा, R one plus R two plus R three, जोड़ो तीनों को, two plus one plus three, दो एक तीन, तीन तीन कितना हो गया छः। तो यहाँ से आर तुल्य किसके बराबर आ रहा है, छः के बराबर आ रहा है। समझने वाली बात यह है, जो आर तुल्य आ रहा है, समझना मेरा पॉइंट, जो आर तुल्य आ रहा है, दो एक तीन, तीन तीन छः, जो आर तुल्य आ रहा है वो जिन लोगों का आपने श्रेणीक्रम किया है उन सब में जो सबसे बड़ा है उससे भी बड़ा। ये पॉइंट लास्ट चैप्टर में भी था कि भैया जब हम प्रतिरोधों का श्रेणीक्रम संयोजन कर रहे हैं तो जो तुल्य प्रतिरोध आ रहा है वो सबसे बड़े वाले प्रतिरोध से भी बड़ा है। ये बात समझ में आ जानी बहुत जरूरी है, कभी-कभी एग्जाम में काम आ जाती है कि श्रेणीक्रम संयोजन में जो तुल्य प्रतिरोध आ रहा है वो सबसे बड़े वाले प्रतिरोध से भी बड़ा आ रहा है। आई बात समझ में? चलिए उसके बाद आपको एक और बात समझनी है, पॉइंट नंबर तीन, कि V is equal to I R होता है, I constant है तो V1 अनुपात V2 अनुपात V3 बराबर होगा R1 अनुपात R2 अनुपात R3, क्योंकि एक तरह से V समानुपाती हो गया ना R के, यहां से देखें तो भाई I तो कांस्टेंट है, I constant क्यों है? क्योंकि श्रेणीक्रम संयोजन है, तो अगर श्रेणीक्रम संयोजन है तो I constant हो गया, अगर I constant हो गया तो V समानुपाती हो गया R के। लास्ट चैप्टर में भी आपने ये कंसेप्ट पढ़ा था, राइट। तो इस हिसाब से जो V1 अनुपात V2 अनुपात V3 है वो होगा R1 अनुपात R2 अनुपात R3। Do did done, आया मजा, आगे बढ़े। चलो अब आते हैं हम पार्श्व क्रम संयोजन पे, फिर हम इसके क्वेश्चंस करेंगे। Parallel combination of resistors.
चलिए देखिए, आपके पास एक Resistance है, मान लो एक प्रतिरोध है आपके पास R1, दूसरा प्रतिरोध है आपके पास R2, तीसरा प्रतिरोध है आपके पास R3। पार्श्वक्रम संयोजन का बहुत सिंपल फंडा होता है। जितने भी प्रतिरोधों का पार्श्वक्रम संयोजन कर रहे हैं उन सबका पहला सिरा एक ही बिंदु पर होगा, खट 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 ऐसे, सबका प्रथम सिरा एक ही बिंदु पर होगा। जितनों का भी आप पार्श्वक्रम संयोजन कर रहे हो उन सबका दूसरा सिरा भी एक ही बिंदु पर होगा, एक साथ ऐसे। और फिर आप बैटरी कनेक्ट करोगे। और सबसे मजे की बात पता है क्या है, यहां पर सब सब एक ही बिंदु के साथ जुड़े हुए हैं। जैसे अगर मेरा सवाल ये रहे कि प्रतिरोध R1 किन दो बिंदुओं के बीच में जुड़ा हुआ है, X और Y के बीच में। प्रतिरोध R2 किन दो बिंदुओं के बीच में जुड़ा हुआ है, X और Y के बीच में। प्रतिरोध R3 किन दो बिंदुओं के बीच में जुड़ा हुआ है, X और Y के बीच में। ये बात समझ में आती है सबको? तो पॉइंट बहुत मजेदार है कि यहां पर सभी तीनों प्रतिरोध और ये बैटरी जो है V volt की, ये बैटरी भी किन दो पॉइंट्स के बीच में जुड़ी हुई है, X और Y के बीच में जुड़ी हुई है। तो मैंने आपको गोल्डन पॉइंट्स में लिखवाया था कि यदि बिंदु नहीं बदलते हैं तो विभवांतर नहीं बदलता है। तो जितना विभवांतर बैटरी का है, क्योंकि बैटरी X और Y के बीच में है, तो जितना विभवांतर बैटरी ने उत्पन्न कर रखा है वही R1 पर होगा, तो इसका विभवांतर भी V होगा, वही विभवांतर R2 का होगा, इसका विभवांतर भी V होगा, वही विभवांतर R3 का होगा, इसका विभवांतर भी V होगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि यहाँ पर पार्श्वक्रम संयोजन की सबसे बड़ी बात है कि विभवांतर V जो है वो आपका नियत रहता है, फिक्स रहता है, कांस्टेंट रहता है। ये सबसे जबरदस्त बात है, सबसे इंपॉर्टेंट बात है। डन, ये बात पक्का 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 क्लियर है, सबको समझ में आ गई अच्छे से? ओके, आगे देखिए, अब शुरू करते हैं। विद्युत धारा के बारे में क्या ख्याल है? मैंने कहा था रास्ता बटेगा, विद्युत धारा बढ़ जाएगी। यहां पर आके तीन रास्ते दिखाई दे रहे हैं, तो अलग अलग विद्युत धारा जाएगी, इसमें से I1, इसमें से I2, इसमें से I3। एकदम सिंपल है कि अगर रास्ता बटेगा तो विद्युत धारा बढ़ जाएगी, अगर रास्ता सेम रहेगा तो विद्युत धारा भी सेम ही रहेगी। शुरू करते हैं, अलग अलग प्रतिरोध के ऊपर कंसेप्ट लगाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ओम का नियम अपन इस प्रकार इस बार इस हिसाब से लगाएंगे कि V is equal to I R होता है, तो यहां से I is equal to क्या होगा, V upon R। अब बात हो रही थी तुल्य प्रतिरोध लगाने की, तो अगर आप इन तीनों को हटा करके इनकी जगह एक तुल्य प्रतिरोध लगाते हैं तो ये तीनों मिलकर के जो कर रहे हैं वो तुल्य प्रतिरोध अकेला वो काम करेगा। ये तीनों मिलकर के जो कर रहे हैं तुल्य प्रतिरोध अकेला वो काम करेगा। चलिए करके देखते हैं। ये तीनों मिलकर के कहाँ लगे हुए हैं? एक्स और वाई के बीच में लगे हुए हैं। ये तुल्य प्रतिरोध भी एक्स और वाई के बीच में ही लगेगा और इस पर भी विभव उतना ही होगा जितना बैटरी दे रही है, राइट। ये तीनों में धारा कितनी जा रही है? आई जा रही है। ये अकेला कितनी धारा लेगा? आई धारा लेगा। सही है बात। ये तीनों मिलकर के धारा आई ले रहे हैं तो ये अकेला कितनी धारा लेगा? आई धारा लेगा। आई बात समझ में? कोई दिक्कत? चलो अब एक काम करते हैं, ओम का नियम लगाना शुरू करते हैं सभी प्रतिरोधों के ऊपर। पहले प्रथम प्रतिरोध के लिए, प्रथम प्रतिरोध के लिए ओम का नियम लगाते हैं। इसके लिए I is equal to V upon R, तो I one is equal to V upon R one, I one is equal to V upon R one, equation number one, right. तृतीय प्रतिरोध के लिए I two is equal to V upon R two. बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है। तृतीय प्रतिरोध के लिए I three is equal to V upon R three, equation number third. तुल्य परिपथ के लिए लिखते हैं यहां से I is equal to V upon R तुल्य, इक्वेशन नंबर फोर, राइट। अब यहां हमें सर्किट से एक बार डायरेक्ट समझ में आ रही है, परिपथ से हम एक बार डायरेक्ट बोल सकते हैं, और परिपथ से एक चीज डायरेक्ट समझ में आ रही है कि I is equal to I one plus I two plus I three, I is equal to I one plus I two plus I three, क्योंकि यहां से जो धारा जा रही है I, वही धारा आगे तीनों में बट रही है। चेक कर लो आप, यहां से जो धारा जा रही है I, वही धारा यहां आगे जाकर के तीन में बट रही है I one I two I three में। तो I is equal to क्या है? I one plus I two plus I three. तो यहां से गौर फरमाने वाली बात यह है कि हम इसको अगर समीकरण पांच बोलें तो समीकरण एक दो तीन चार से हम I one I two I three और आई का मान समीकरण पांच में रख सकते हैं। तो रखते हैं, फॉर्मूला है हमारे पास, या इसे लिख देता हूँ डायरेक्ट समीकरण एक दो तीन चार से मान समीकरण पांच में रखने पर बहुत सिंपल हो जाएगा ना। देखो I one plus I two plus I three is equal to I होता है, तो आई की जगह क्या आएगा, we upon are तुल्य। कोई दिक्कत तो नहीं किसी को, बहुत सिंपल है बेटा। देखो ये डेरिवेशन बहुत सिंपल है, आ, ये ना आई की जगह क्या आ जाएगा, we upon are तुल्य, यहाँ पर इसी जगह V upon R one equation one से, इसी जगह we upon are to, इसी जगह we upon are three, ये हो जाएगा we upon are तुल्य is equal to V upon R one R two plus V upon R three. V common out cancel हो जाएगा, वन अपॉन are तुल्य is equal to one upon R one plus one upon R two plus one upon R, ये ऐसे हो जाएगा इस तरह से, राइट। अब अगर अपन n प्रतिरोधों के समांतर क्रम संयोजन के लिए लिखें, n प्रतिरोधों के समांतर क्रम संयोजन हेतु लिखें तो फॉर्मूला इस प्रकार बनेगा, वन अपॉन are तुल्य is equals to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three, ऐसे कहाँ तक जाएगा, वन अपॉन आर एन तक, राइट। इसको अपन पता है किस हिसाब से लिखते हैं, इसको अपन ऐसे बोलते हैं कि तुल्य प्रतिरोध का व्युत्क्रम, ध्यान समझना वर्ड को, तुल्य प्रतिरोध का व्युत्क्रम सभी प्रतिरोधों के व्युत्क्रमों के योग के बराबर होता है। लिखने का एक तरीका है बेटा, लिखने का एक फॉर्मेट होता है हमेशा, उसी फॉर्मेट में लिखा जाता है कि तुल्य प्रतिरोध का व्युत्क्रम सभी प्रतिरोधों के व्युत्क्रमों के योग के बराबर होता है। तुल्य प्रतिरोध का व्युत्क्रम सभी प्रतिरोधों के व्युत्क्रम के योग के बराबर होता है, राइट। ये स्पेशल पॉइंट में आप इसको डाल सकते हैं, स्पेशल पॉइंट में आप इसको लिख सकते हैं। ये फर्स्ट पॉइंट यही है। अब इसका सेकंड पॉइंट समझिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग है। जैसे मान लीजिए आपके पास एक प्रतिरोध है, आपके पास एक प्रतिरोध है R one is equals to हम्म आपके पास एक प्रतिरोध है R one is equals to four ohm, दूसरा है R two is equals to two ohm, तीसरा है R three is equals to one ohm, या फिर तीसरा भी मान लो आपके पास है R three is equals to, हाँ वन ओम ले लो। अब आप वन अपॉन आर तुल्य निकाल के देखिए, वन अपॉन आर तुल्य पता है क्या होगा, one upon R one plus one. ये पॉइंट सिखा रहा हूँ मैं आपको, फर्स्ट पॉइंट में डेफिनेशन आ जाएगी, सेकंड पॉइंट ध्यान सुनिएगा। अब अपन यहाँ पे देखें तो one upon R one is plus one upon R two plus one upon R three formula लगेगा। अब यहाँ पे अगर अपन फॉर्मूला लगाएं तो वन अपॉन आर वन कितना है फोर, are to कितना है टू, आर थ्री कितना है वन, यहाँ से एलसीएम कितना आ गया फोर, ये आ गया वन, टू टू ज़ा फोर, वन फोर ज़ा फोर, वन अपॉन आर तुल्य, वन अपॉन आर तुल्य बराबर कितना आ गया चार दो छः और एक सात, सात बटा चार। ये गलती मत कर देना लाला, वन अपॉन आर तुल्य बराबर सात बटा चार है, आर तुल्य बराबर सात बटा चार नहीं है, आर तुल्य यहाँ से क्या निकल के आएगा, आर तुल्य यहाँ से निकल के आएगा चार बटा सात। आर तुल्य यहाँ से क्या निकल के आएगा चार बटा सात। डन। यहां तक समझ में आया तो बताओ पहले। देखो कुछ बच्चों का आंसर आ रहा है ना गलत, इसलिए मैं कह रहा था। और चार बटा सात लगभग पॉइंट फाइव सेवन के बराबर होगा। सीखने वाली बात पता है क्या है, फोकस। प्रतिरोधों के पार्श्व क्रम संयोजन में, प्रतिरोधों के पार्श्व क्रम संयोजन में तुल्य प्रतिरोध, प्रतिरोधों के पार्श्व क्रम संयोजन में तुल्य प्रतिरोध सबसे छोटे वाले प्रतिरोध से भी छोटा आता है। अरे यही तो बात है लाला कि पार्श्व प्रतिरोधों के पार्श्व क्रम संयोजन में तुल्य प्रतिरोध सबसे छोटे वाले प्रतिरोध से भी छोटा आता है। तुल्य प्रतिरोध सबसे छोटे वाले प्रतिरोध से भी छोटा आता है। ये कहानी है। सही है बात, पक्का क्लियर है। अब आपको एक और पॉइंट बताते हैं, उसके बाद तो फिर क्वेश्चंस करेंगे। क्वेश्चंस का अपन देखते हैं अभी, क्योंकि हो सकता है क्वेश्चन अपन नेक्स्ट क्लास में कर पाएँ। हालांकि क्लास लंबी लेने का प्लान था, बट ऑफिस में गणपति बप्पा आए हुए हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया था, और गणपति बप्पा में हमारी बहुत असीम आस्था है। और मैं आपको एक बात बताऊं कि पिछले साल हम हर साल गणपति लेकर के आते हैं, पिछले साल बप्पा को नहीं ला पाए थे क्योंकि लॉकडाउन का माहौल था, तो ऑफिस में ना मतलब पिछली बार नहीं आ पाए थे। इस बार हम गणपति बप्पा को लेके आए हैं तो एक ऐसा जोश सा का माहौल है और मन ही नहीं भरता है <laughs> उनकी सेवा करे बिना। तो आप इंस्टाग्राम वगैरह पे देखते भी हैं कि शाम को भजन संध्या वगैरह सब कुछ रहता है। तो कल एक बहुत बड़ा महापर्व है। कल हम लोगों ने 108 दियों की आरती रखी है बप्पा के लिए और छप्पन भोग का कार्यक्रम रखा है। मैं आप लोगों को फिजिकली तो न्योता नहीं दे सकता, बट मैं आप सभी को डिजिटली न्योता दे रहा हूँ कि आप सभी पधारिएगा। इंस्टाग्राम पे शाम को छः बजे से लाइव हो जाएंगे हम लोग, छः से आठ तक भजन संध्या रहेगी और 108 दियों की आरती, छप्पन भोग, भजन संध्या, इन सब का कार्यक्रम है। तो आप सभी को पधारना है कल किसी भी हालत में इंस्टाग्राम पर। और पूरी टीम अभी बप्पा की सेवा में ही है, इसलिए क्लासेस थोड़ी सी शेड्यूल ऊपर नीचे हो जा रहा है, बट जहाँ से हमें शक्ति मिलती है वो ऊपर वाला ही है। तो अगर हम उनकी उनसे शक्ति और उनकी प्रार्थना करेंगे तो हम सबको सद्बुद्धि भी मिलेगी। तो ये बात है, है ना। तो बस उन्हीं की सेवा का समय हो रहा है, तो मैं इसलिए ज़्यादा लंबी क्लास नहीं ले पाऊँगा। कल की तैयारियाँ भी बहुत सारी करनी है। कल मैं कोशिश करूँगा कि आपकी क्लास देखो शाम को तो हो नहीं सकती, कल मैं कोशिश करूँगा कि मॉर्निंग में आपकी क्लास रख लूँ, आपके पास अनाउंसमेंट आ जाएगा। तो मॉर्निंग में हम कल क्लास एक क्लास रख लेंगे कोई सी भी, जैसे आज फिजिक्स हो गई, कल अपन केमिस्ट्री रख लेंगे मॉर्निंग में एक क्लास, है ना। कोशिश करूँगा, मैं हंड्रेड परसेंट नहीं बोल सकता, बट कोशिश पूरी करूँगा, ठीक है। पप्पा उन्नीस तारीख को जाएंगे, कल उनकी आरती है, परसों क्लास रहेगी, है ना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलो, तो यही बात कह रहा था, आगे बढ़ते हैं। अब V is equal to क्या होता है बेटा, I R होता है। I is equal to क्या होता है, V by are होता है। पॉइंट नंबर थर्ड, इसमें ध्यान से देखिएगा कौन कांस्टेंट है इस बार, गौर फरमाएं, V आपका नियत है पार्श्व क्रम संयोजन में, सब पे V fix है, तो पार्श्व क्रम संयोजन में आपका V जो है वो क्या है, नियत है। तो पॉइंट ये है कि पार्श्व क्रम संयोजन में V नियत होता है, तो I किसके व्युत्क्रमानुपाती हो गया, R के। मतलब धाराएं किस प्रकार जाएंगी, I1 अनुपात I2 अनुपात I3 किसके बराबर होगा, वन अनुपात R1 अनुपात वन अपॉन अनुपात R2 one upon अनुपात आर, ये चीज है। इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा कि ये चीज आपको याद रखनी हमेशा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
Very very important, this concept is very very important, right. तो ये कंसेप्ट आपको याद रखना है। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं अपन। मान लीजिए आपके पास दो ही प्रतिरोध हैं, दो प्रतिरोध वाला फॉर्मूला याद करना बहुत अच्छा रहता है। मान लीजिए आपके पास दो ही प्रतिरोध हैं और पार्श्व क्रम में है आर वन आर टू, तो इनके पार्श्व क्रम संयोजन का फॉर्मूला आप डायरेक्ट याद ही कर लीजिएगा। वन अपॉन आर तुल्य, पहले मैं निकाल के बताता हूँ। वन अपॉन आर तुल्य इज इक्वल टू क्या आएगा, one upon R one plus one upon R two. LCM आएगा इनका R one R two, R one का इसमें भाग लेगा, ऊपर are to आएगा, नीचे इसका भाग लेगा आर वन आएगा। तो यहाँ से वन अपॉन आर तुल्य किसके बराबर आएगा, R two plus R one बोलो या R one plus R two बोलो, एक ही बात है। तो यहाँ पे घुमा के लिखना पड़ेगा, आर तुल्य बराबर क्या आ जाएगा, R one R two upon R one plus R. तो अगर दो प्रतिरोध, याद रखना है इस फॉर्मूले को, अगर दो प्रतिरोध पार्श्व क्रम में संयोजित हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आपके पास दो प्रतिरोध हैं इस प्रकार से, एक प्रतिरोध आपके पास है चार ओम और दूसरा प्रतिरोध आपके पास है दो ओम, और आपसे कहा गया कि आर तुल्य बताइए कितना होगा, तो आर तुल्य बताना बेहद आसान है, कुछ नहीं करना, R one R two upon R one plus R two, चार दूनी छः अपॉन चार प्लस छः, कितना गंदी बात है, चार दूनी छः, छी, चार दूनी आठ होता है, और चार प्लस चार प्लस दो, चार और दो छः, तो ये आपका प्रतिरोध हो जाएगा आठ अपॉन छः, राइट। आई बात समझ में? तो आर तुल्य इज इक्वल टू आर तुल्य कैसे निकालते हैं, इस बात को समझिएगा, बहुत महत्वपूर्ण है ये कि आर तुल्य इज इक्वल टू होता है R one R two upon R one plus R two, R one R two upon R one plus R two. इसको डायरेक्ट याद रख सकते हैं। अगर मान लीजिए दो प्रतिरोध आपने जोड़े चार ओम दो ओम, सिंपल करना है, चार दूनी आठ अपॉन चार प्लस दो छः, तो आठ बटा छः ओम जो है आपका आर तुल्य आ जाएगा। डायरेक्ट ये फॉर्मूला आपको हेल्प करेगा चीजें सॉल्व करने में। चलो आगे बढ़ते हैं अब। हाँ ठीक है, ये पॉइंट मैंने आपको बता दिया, इस पॉइंट को याद रखना, इस पे बेस्ड न्यूमेरिकल्स मैं आपको कल की क्लास में करवाऊंगा, बहुत अच्छे अच्छे, मतलब अगली क्लास जो भी होगी। तो ये श्रेणीक्रम और पार्श्वक्रम संयोजन था। एक बात और याद रखें, जैसे मान लीजिए दो प्रतिरोध आपने एक जैसे लगा दिया, पॉइंट नंबर फाइव, मतलब पहला प्रतिरोध भी आर है जो आपने लगा रखा है और दूसरा प्रतिरोध भी आर है जो आपने लगा रखा है, दो प्रतिरोध आपने एक जैसे लगा दिए। तो अगर आपने दो प्रतिरोध एक जैसे लगाए हैं तो एक बात ध्यान रखना, ऐसे केस में वन अपॉन आर तुल्य is equal to one upon R one plus one upon R two का फॉर्मूला लगेगा, दोनों सेम है, तो आर वन की जगह भी आर आएगा, are to की जगह भी आर आएगा, नीचे आ गया आर, वन प्लस वन हो जाएगा टू, तो यहां से आर तुल्य कितना आ जाएगा, आर बटा दो। तो अगर दो प्रतिरोध आपको पार्श्व क्रम में दिख रहे हों, दो प्रतिरोध अगर आपको पार्श्व क्रम में दिख रहे हों, दो प्रतिरोध अगर आपको पार्श्व क्रम में दिख रहे हों, तो आपके पास एक डायरेक्ट मेथड है। आपको अगर दो प्रतिरोध पार्श्व क्रम में और एक जैसे हैं, बराबर है मान में, तो उनका तुल्य किसी एक का आधा होगा, आर बाई टू होगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल, जैसे आपको मान लो दे रखा हो कि एक प्रतिरोध है चार ओम और दूसरा प्रतिरोध भी है चार ओम। डायरेक्ट ट्रिक्स बता रहा हूं मैं आपको, जब अगली क्लास में न्यूमेरिकल्स कराऊंगा, एक नंबर न्यूमेरिकल्स कराऊंगा, मां कसम मजा आ जाएगा, सच्ची बोल रहा हूं, एकदम एकदम अव्वल दर्जे के इजी से लेकर के टफ तक अच्छे से अच्छे क्वेश्चंस कराऊंगा मैं आपको इस चैप्टर के अंदर। सर्किट में ना अपन एकदम उस्ताद है बोले तो, ऐसा बढ़िया सर्किट कराऊंगा ना, मजे आ जाएगा। तो उस मजे के लिए आपको ये कंसेप्ट आने चाहिए। मेरा सबसे फेवरेट टॉपिक है इलेक्ट्रॉनिक्स, ये सर्किट फर्किट बढ़िया, ऑप्टिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स। वैसे तो पूरी फिजिक्स मुझे अच्छी लगती है, बट ये इलेक्ट्रॉनिक्स से एक अलग ही मोहब्बत है, ये झटकों से, करंट से, इनसे बहुत प्यार है मेरे को। तो मैं आपको एक एक लेवल के अच्छे अच्छे लेवल के क्वेश्चंस करा दूंगा, इंजीनियरिंग के लेवल के क्वेश्चंस मैं आपको करा दूंगा यहाँ पे, बस आपको ध्यान देना पड़ेगा। आज के बेसिक्स पढ़ लो अच्छे से, अगली क्लास में बहुत मजा आने वाला। क्वेश्चन को वो कहते हैं ना उठाते हैं, जैसे जैसे उठाते हैं ना चीज को एकदम सिंपल तरीके से लेकर टॉप लेवल तक। हमने हर बार ऐसा किया है, आपने लेवल देखा ही है चैप्टर नंबर वन और टू का, तो वही आपको यहाँ मिलेगा। तो मान लो चार ओम चार ओम के दो प्रतिरोध लगे हुए हैं पार्श्व क्रम में, तो इनका तुल्य आप डायरेक्ट बोल सकते हो, दोनों सेम सेम है, तो आप डायरेक्ट बोल सकते हो किसी एक का आधा दो ओम, डायरेक्ट खटाक। अगर दो प्रतिरोध मान लो लगे हुए हैं चार ओम, पांच ओम पांच ओम, ढाई हो जाएगा, दो ओम दो ओम एक हो जाएगा, एक ओम एक ओम पॉइंट फाइव हो जाएगा। समझ गए? ऐसे क्लियर है। नेक्स्ट पॉइंट देखो, सिक्स पॉइंट। जैसे मान लो आपने प्रतिरोध जोड़ रखे हैं एन, आर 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 आर, ऐसे कितने जोड़ रखे हैं आपने, एन जोड़ रखे हैं, ऐसे कितने जोड़ रखे हैं, एन जोड़ रखे हैं पार्श्व क्रम में। तो वन अपॉन आर तुल्य का फॉर्मूला क्या आएगा, One upon R plus one upon R plus one upon R, कितनी बार, एन टाइम्स।
ये फैक्टर कितनी बार आएगा, एन टाइम्स आएगा, राइट। अब इनमें एलसीएम क्या आ जाएगा, सब में आर आ जाएगा। ऊपर क्या आएगा, one plus one plus one, कितनी बार, एन टाइम्स। एक बात करो, एक बात बताओ जरा, एक और एक को दो बार जोड़ते हैं तो क्या आता है, दो आता है। एक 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 तीन बार जोड़ते हैं तो क्या आता है, तीन आता है। एक को चार बार जोड़ते हैं तो क्या आता है, चार आता है। एक को पांच बार जोड़ते हैं तो क्या आता है, पांच आता है। एक को छह बार जोड़ते हैं तो क्या आता है, छह आता है। एक को सात बार जोड़ते हैं तो क्या आता है, सात आता है। एक को एन टाइम्स जोड़ेंगे तो क्या आएगा, एन आएगा। तो यहां से वन अपॉन आर तुल्य इज इक्वल टू क्या आ रहा है, एन अपॉन आर. तो यहां से आर तुल्य कितना आ रहा है, आर बटा एन। खिटैक आया मजा? जोर से बोलो जय माता दी, सारे बोलो जय माता दी। आया समझ में? जैसे मान लो आपको ऐसे बोल दिया हो, इसका एग्जाम्पल बताता हूँ। जैसे मान लो आपको कह दिया हो कि तीन ओम, तीन ओम, तीन ओम के तीन प्रतिरोध जोड़ रखे हैं, तुल्य बताओ, तो आर तुल्य कितना होगा? सेम सेम ही तो है तीनों, तीन कितनी बार जोड़ रखे हैं, तीन बार, वन ओम, खत्म, गया, हो गया, सिंपल डायरेक्ट। सारे सेम सेम है, तीनों सेम सेम है। अब अगर तीनों सेम सेम है तो हो गया भैया, कितना सिंपल है, तीन बाय तीन खत्म। तीन को चार बार जोड़ रखा होता, तीन बाय चार खत्म, गया, हो गया, प्रॉपर do did done. आगे बढ़े, चल अब एक हल्का फुल्का क्वेश्चन लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। हाँ जी, चलिए एक प्रश्न करते हैं। देखो एक प्रतिरोध है श्रेणी क्रम में, ये प्रतिरोध दूसरा प्रतिरोध श्रेणी क्रम में है, इससे एक बैटरी लगी हुई है 12 वोल्ट की, ठीक है, और दो प्रतिरोध लगा रखे हैं अपन ने, एक प्रतिरोध 2 ओम का लगा रखा है, एक प्रतिरोध 4 ओम का लगा रखा है। हमें यह बताना है, सुनना ध्यान से प्रश्न को, हमें यह बताना है कि परिपथ में धारा कितनी होगी। पहली बात, पहले वाले प्रतिरोध पर विभवांतर V1 है, दूसरे वाले पर V2 है। हमें यह बताना है कि V1 का मान कितना है और V2 का मान कितना है, ये हमें इस क्वेश्चन में बताना है। बहुत सिंपल है। सबसे पहले इस चीज को समझें तो यहाँ पे डायरेक्टली ये बात समझ में आती है कि भाई ये श्रेणी क्रम संयोजन है, तो यहाँ पर जो तुल्य प्रतिरोध आएगा वो इनको जोड़ने से प्राप्त होगा। तो यहाँ जो आर तुल्य होगा वो इन दोनों को सिंपल जोड़ने से प्राप्त होगा, दो प्लस चार, चार और दो हो गए छह होगा, सही है। ये हो गया, ये हो गया बारह वोल्ट, ये हो गया छह ओम, ये तुल्य प्रतिरोध हो गया आर तुल्य। अब यहां से आप धारा निकाल सकते हैं कि धारा होती है V अपॉन आर तुल्य, तो V कितना है बारह, आर तुल्य कितना है छह, छह दूनी बारह, मतलब आर तुल्य में से कितनी धारा प्रवाहित हो रही है, दो एम्पियर। श्रेणीक्रम की खासियत ये होती है कि जितनी धारा इसमें से प्रवाहित होगी उतनी ही धारा उसमें से प्रवाहित होगी और उतनी ही धारा आर तुल्य में से प्रवाहित होगी। एकदम हलवा सवाल है, सही बात है, यस और नो, सही है कि नहीं है बताओ। परफेक्ट क्लास है ना, एकदम समझ में आ रहा है ना कॉन्सेप्ट क्या है। बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है, अगर समझें तो एकदम सिंपल कॉन्सेप्ट है। कॉन्सेप्ट ये है, कॉन्सेप्ट ये है कि भाई इन दोनों का आपने किया, ये दोनों श्रेणीक्रम में है, दो ओम और चार ओम श्रेणीक्रम में है, ये दोनों श्रेणीक्रम में है, इनका श्रेणीक्रम संयोजन हुआ। श्रेणीक्रम संयोजन के बाद में जो तुल्य प्रतिरोध आएगा उस तुल्य प्रतिरोध में से जितनी धारा जा रही है वही धारा इन दोनों में से अलग अलग जाएगी, क्योंकि धारा श्रेणीक्रम में सेम रहती है। श्रेणीक्रम में जितने प्रतिरोध है उन सबसे गुजरने वाली धारा तुल्य प्रतिरोध में जाने वाली धारा के बराबर होती है, यही तो खासियत है। तो धारा निकल करके आ गई, बढ़िया एकदम मक्खन धारा निकल के आ गई। अब यहां धारा पता है आपको, प्रतिरोध पता है, धारा पता है, प्रतिरोध पता है, अलग अलग फॉर्मूला लगा के आप विभवांतर निकाल सकते हैं। तो आप यहां फॉर्मूला लगाएंगे V1 is equal to I into R one, I कितना है दो एम्पियर, आर वन कितना है दो ओम, यहां आ गया चार वोल्ट, मतलब इस पर वोल्टेज कितना है चार वोल्ट है।
अब इसके ऊपर धारा पता है और आर पता है, we to निकालिए, we to होगा I into R two, V two कितना है वो तो निकालना है सर, आई कितना है दो एम्पियर है सर, are to कितना है चार है, चार दूनी आठ वोल्ट। आप चेक करें आठ वोल्ट प्लस चार वोल्ट कितना है बारह वोल्ट, और बारह वोल्ट बैटरी को दो हिस्सों में बांट दिया आपने, सही है। बैट बारह वोल्ट जो है दो हिस्सों में बढ़ गया, चार वोल्ट और आठ वोल्ट, पहली बात। दूसरी बात, धारा कितनी जा रही है टू एम्पियर, इसमें से भी टू एम्पियर, इसमें से भी टू एम्पियर, क्योंकि दोनों किसमें जुड़े हुए हैं, श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं। जितने बच्चे बैठे हैं यहाँ पे अभी साढ़े तीन सौ चार सौ के आसपास बच्चे बैठे हैं, सभी कमेंट सेक्शन में लिखेंगे सर हमको समझ में आ गया, यस या मक्खन या ऑल क्लियर, सभी बच्चे कमेंट सेक्शन में लिखेंगे तो ही मैं आगे बढ़ूंगा, आज की क्लास को एंड करूंगा। रीजन ये है कि मुझे पता होना चाहिए कि आप लोग समझ पा रहे हो या नहीं समझ पा रहे हो, क्योंकि देखो कभी मैं कोई क्वेश्चन बेसिक होता है ना तो जल्दी करा देता हूँ उसको। बहुत बेसिक क्वेश्चन था, हमें पता था, हमने इसका आर तुल्य निकाला, आर तुल्य और बैटरी की सहायता से हमने करंट निकाल लिया। जो करंट आर तुल्य में है वही करंट श्रेणी क्रम में सभी बंदों के पास होगी, इसके पास भी उतनी करंट, इसके पास भी उतनी करंट। करंट और आर पता है वी निकाल लिया, करंट और आर पता है वी निकाल लिया, हो गया क्वेश्चन। समझ रहे हो? अब कल की क्लास में लेवल को अप करेंगे, अगली क्लास में और अच्छे क्वेश्चंस कराएंगे। ये एकदम शुरुआत है बेटा, this is just beginning, okay, this is just beginning. Very good, मजा ही आ गया। ए, धड़ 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 कमेंट आते हैं, दिल ही खुश हो जाता है। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, एकदम दिल ले गए तुम तो, मजा ही आ गया, मजा ही आ गया। बहुत अच्छे, वेरी गुड, वेरी गुड। तो चलिए, बहुत बहुत मजा आया आज आप लोगों को पढ़ा करके। श्रेणीक्रम पार्श्वक्रम संयोजन, ये मैंने एकदम ओ लेवल का क्वेश्चन कराया, बेसिक लेवल का। तो अगली क्लास में हम इस क्वेश्चन, आज मैंने क्या शगुन होता है ना भाई, शगुन नहीं छोड़ना चाहिए, आज क्वेश्चन का शगुन कर दिया मैंने। अब अगली क्लास में हम इसका पूरा काम कंप्लीट करेंगे, बहुत मजा आएगा, बहुत मजा आएगा। डन। तो ये आप चेक कर लीजिए, ये सारी चीज़ें आप लोगों ने पढ़ी हैं आज। प्रतिरोधों का संयोजन, इतना महत्वपूर्ण टॉपिक आपने पढ़ा है कि मज़ा ही आ गया। डन। तो मिलेंगे आपसे अगली क्लास में इस उम्मीद के साथ कि आपको आज की क्लास बहुत अच्छी लगी है और आप लोग अपनी पढ़ाई बहुत अच्छे से कर रहे हैं। जैसा मैंने आपको बताया कि कल हो सकता है आपकी क्लास थोड़ी ऊपर नीचे रहे, उसके लिए हम आज ही क्षमा मांग रहे हैं। कल बप्पा की आरती है, बहुत महा आयोजन है ऑफिस में, इसके कारण आपकी क्लासेस हो सकता है डिस्टर्ब हो। बाकी इंस्टाग्राम पे आप सादर आमंत्रित हैं, छः बजे आपको पधारना है, छः से आठ हमारा कार्यक्रम रहेगा। तो मिलते हैं अगले क्लास में। बाय, जय हिंद, टेक केयर, ध्यान रखो, खुश रहो, मस्त रहो, पढ़ाई करते रहो। और अभी हम लोग तैयारियों में लग जाएंगे और केमिस्ट्री क्लास रखने की कोशिश करूंगा मैं कल, गारंटी नहीं ले सकता, कोशिश पूरी करूंगा। तो मिलते हैं अगली क्लास में, बाय बाय, जय हिंद। अगर क्लास होती है तो मॉर्निंग में होगी, तो आप लोग जरूर एक बार देख लीजिएगा। जय हिंद। और अभी तक कोर्स ज्वाइन नहीं किया, लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, शेयर नहीं किया, कमेंट नहीं कर रहे हो, अच्छा नहीं लगता है। गुरु दक्षिणा है ना ये तो, लाइक करके जाना है, कमेंट करना है, कमेंट करके बताना क्लास कैसी लगी, कमेंट करके बताना आपको ये टॉपिक चैप्टर पढ़ने में कितना मजा आ रहा है, कमेंट करके बताना आपकी पढ़ाई कैसी चल रही है। बाय बाय, जय हिंद।